Sandeep Pandey एक सामाजिक और राजनैतिक कार्यकर्ता हैं। उनका जन्म उन्नीस सौ पैंसठ में लखनऊ में हुआ। संदीप की पढ़ाई Banaras Hindu university, Syracuse university और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कली में हुई। वह आशा फॉर एजुकेशन के सह संस्थापक हैं और National Alliance of People's Movement के भी एक सक्रिय कार्यकर्ता हैं। दो हज़ार पाँच में उन्होंने नई दिल्ली से मुल्तान की एक शांति यात्रा की थी। दो हज़ार दो में उन्हें रामोन मैगसेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया। नमस्कार संदीप जी, Ahimsa Conversations में आपका स्वागत है। तो
जी जी नमस्कार नमस्कार रजनी बहन।
जी जी आ, तो बचपन से सबसे पहली क्या याद होगी आपकी, अहिंसा के अनुभव या उसके असूल के बारे में?
ये तो मुझे बहुत अच्छी तरह से याद नहीं आ रहा कि आ, किस चीज से मैं इस आ, पूरी फिलॉसफी के प्रति आकर्षित हुआ, आ, लेकिन आ, मैं बड़ा हुआ था Gorakhpur में, और Gorakhpur जहाँ से हमारे मुख्यमंत्री जी आते हैं, तो Gorakhpur का जो माहौल है वो काफी आ, सामंती और पितृसत्तात्मक और लैंगिक हिंसा वगैरह वहाँ काफी होती है, और माफिया माफिया राज है, मतलब दो बड़े माफिया उस समय हुआ करते थे वहाँ पे। आ, तो वो पूरा मैंने देखा, मतलब स्कूल के अंदर बच्चे जो है वो मोजे के अंदर चाकू वगैरह लेके आते थे, और जिस तरह से गैंग वॉर्स होती हैं वो होती थी, जबकि मैं तो सेंट्रल
तो वो बच्चों तक पहुंचती थी, मतलब वो गैंग वॉर्स बच्चों में भी आ, आपको व्यक्त होती थी।
हाँ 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 जी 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 और महिलाओं के साथ हिंसा, ये सब देखा मैंने। तो आ, अब अब ये ये कैसे हुआ ये तो मैं नहीं बता सकता, क्योंकि उस समय तो इतनी समझ भी नहीं थी। लेकिन दो व्यक्तित्व जिन्होंने मुझे काफी आकर्षित किया वो एक थे Gandhi और दूसरे थे गौतम Buddha. और बल्कि मैं मुझे इतना बस याद है कि मैं एक बार सोच रहा था कि मैं अपना नाम बदल के मोहन गौतम कर लूं। हाँ हाँ, और और मुझे कुछ याद नहीं है। और दूसरा ये था कि ये सब जो हो रहा है इसको रोकने के लिए कुछ करना चाहिए। तो फिर इसीलिए मैं बड़ा होके जब मुझे मौका मिला तो Gandhi जी की मैंने आत्मकथा पढ़ी, और फिर ये तय किया कि जो मैं पढ़ाई पढ़ रहा था इंजीनियरिंग, वो काम नहीं करूंगा, वो मुझे वैसे भी पसंद नहीं आ रही थी बहुत, और अपना जीवन जो है सामाजिक कामों के लिए समर्पित करूंगा, आ, कुछ उस तरह से जिस तरह से Gandhi जी ने किया।
हम्म।
मुझे उनका ये तरीका बहुत पसंद आया कि उन्होंने अपनी शर्तों पे अपना जीवन जिया। आ, मतलब विधि की पढ़ाई पढ़ने के बाद भी लौट के वो अपने तरीके से जिए, आ, और मतलब जो समाज का दबाव होता है, परिवार का दबाव होता है, उसको उन्होंने नहीं माना। तो ये वाला मॉडल मुझे बहुत पसंद आया कि इंसान जो है अपनी मर्जी से जो उसे ठीक लगे वो करता है, वो वो समाज के दबाव में नहीं जीता है। तो इतना मैंने वहां से सीखा, और बाकी तो फिर अपना रास्ता खुद ही बनता चला गया।
जी जी। ये जब आप बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग पढ़ रहे थे तो वहां के कोई विशेष अनुभव हैं जिन्होंने आपको इस तरफ आकर्षित किया?
जी जी।
क्योंकि ये तो संभव है कि वहां पर हिंसा के पक्षधर भी रहे होंगे, जाना जैसे कि नक्सलबारी हो या दूसरे किस्म के हिंसक परिवर्तन के जो पक्षधर हैं, उनसे भी आपकी मुलाकातें हुई होंगी।
नहीं नहीं वो पूरा, हाँ,
तो
नहीं नहीं हमारे यहाँ देखिए, हमारे यहाँ नक्सलवादी हिंसा वाले लोग नहीं हैं, होंगे छिटपुट रहे होंगे शायद, उनसे तो मेरा खैर कोई उस समय परिचय नहीं हुआ। आ, जो जो आ, वर्चस्व था जिस जिन लोगों का, जो जो हिंसक थे वो थे जातिवादी हिंसक लोग। मतलब पूरी जो पश्चिमी पूर्वी उत्तर प्रदेश की जो राजनीति है, या उत्तर प्रदेश की भी राजनीति उस समय तक कह लें, तो वो ब्राह्मण बनाम ठाकुर, जो दो बड़ी जातियां हैं, ये पूरी राजनीति उनके बीच में होती थी। और आज भी पूरे उत्तर प्रदेश का माहौल जबकि धीरे धीरे बदला समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के आने के बाद, लेकिन बी एच यू की राजनीति ब्राह्मण वर्सेस ठाकुर ही चलती रही, आज भी चल रही है, वैसे ही पोलराइज रहती थी। तो वो जो होता था, और उसमें जो आसपास के ग्रामीण इलाकों से जो बच्चे आते थे, वो अपने क्षेत्र की जो राजनीतिक प्रतिद्वंदिता थी उसको कैंपस में लेके आते थे, कैंपस में मर्डर होते थे, और जब आंदोलन होते थे तो उसमें हिंसा हो जाती थी। जी
तो इन परिस्थितियों में आ, बहुत लोग ये कहा करते हैं, मतलब एक किस्म से ये आम बात है ये कहना कि देखो, इसीलिए तो हम कहते हैं खाली Gandhi अहिंसा कर सकते थे, बाकी आम समाज तो जो है वो ऐसे ही मार काट से ही चलता है। ये एक किस्म का सिनिसिज्म है हमारे समाज में। तो आप अपने एक्शन से और अपनी सोच से कैसे इसका जवाब देते हैं कि हाँ, आप कैसे टिके हुए हैं अहिंसा के असूल पर और उसकी आ, बुनियाद पर?
तो देखिए, हिंसा आ, तो आ, आ, मुझे पसंद नहीं थी आ, और मुझे ये मालूम था कि ये अपना रास्ता नहीं है। और Gandhi के बारे में जब पढ़ा तो वो काफ़ी आकर्षित करने वाला था, किस तरह से उन्होंने अहिंसा का इस्तेमाल किया और ख़ास करके बड़ी ताकतों के खिलाफ जो हिंसा का इस्तेमाल करती हैं। तो आ, मुझे समझ में आया कि ये एक तरीका हो सकता है, ये जो समाज में हिंसा और अपराध, अत्याचार, इस तरह की जो घटनाएं होती हैं, इनको रोकने के लिए अहिंसा का इस्तेमाल उस तरीके से किया जा सकता है जिस तरह से Gandhi जी ने किया। और उस समय तो खैर मैंने अपना सामाजिक काम शुरू नहीं किया था, हालांकि अपने अंतिम वर्ष में मैं वहाँ छात्र संघ का चुनाव लड़ा था इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रतिनिधि के रूप में और चुना भी गया। लेकिन जो पूरी राजनीति वहाँ की देखी तो बहुत जल्दी उससे मोहभंग भी हो गया और फिर मैं चला गया पढ़ने के लिए अमेरिका, अपनी इंजीनियरिंग की आगे की पढ़ाई। लेकिन अपने सामाजिक जीवन में जो अहिंसा के का प्रयोग मैंने किया वो कुछ घटनाएं मैं आपको बता सकता हूँ।
जरूर।
एक तो उन्नीस सौ अंठानवे में जब भारत ने अपना परमाणु परीक्षण किया तो उसके बाद निन्यानवे में हम लोगों ने पोखरन से सारनाथ की एक लंबी पदयात्रा तय की थी, आपको मालूम है, विश्व शांति यात्रा, जिसका उद्देश्य वैश्विक परमाणु निशस्त्रीकरण था।
जी।
और हम खेतुलाई से चले, जो पर, परमाणु परीक्षण के सबसे नजदीक गांव है, और उसके बगल में, बगल में नहीं, वहां से तो पच्चीस किलोमीटर है कस्बा पोखरन। पोखरन जब हम पहुंचे तो हमारा रास्ता रोक लिया गया। वहां पे जो आर एस एस, बी जे पी, बजरंग दल वगैरह के लोग थे, वो रास्ता रोक के नारे लगा रहे थे। हमें मालूम था कि हमारा रास्ता रोका जाने वाला है, क्योंकि उसके पिछली शाम वहां की एस डी एम ने हमको बुला के कहा कि आप अपने यात्रा का रूट बदल लीजिए। तो हमने ये कहा था कि देखिए, रूट तो हमने पहले से तय कर रखा है, जो लोग रूट हमारा रोक रहे हैं आप उनको समझाइए कि वो अपना कुछ तरीका बदले ताकि हमारी यात्रा निकल जाए। तो आ, हमारा रास्ता रोका गया।
और नारे लग रहे थे आ, आ, हम लोगों के विरोध में। आ, कोई कह रहा था कि हम सोनिया Gandhi के एजेंट हैं, कोई कह रहा था कि बिल क्लिंटन के एजेंट हैं, और इस तरह की बातें हो रही थी। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी उस समय दिल्ली में। आ, लेकिन हम लोग वो ये ये वाला दृश्य आप आनंद पटवर्धन की फिल्म वॉर एंड पीस में देख सकते हैं। हम लोगों ने पहले तय कर लिया था कि अगर हम लोगों के साथ कोई इस तरह से जो भी बदतमीजी करेगा या गाली गलौज करेगा तो हम उसका कोई जवाब नहीं देंगे, हम सिर्फ गाने गाएंगे। तो हमारे साथ हमारे साथी महेश थे, जो जिन्होंने उस यात्रा के अट्ठासी दिन हर एक दिन कार्यक्रम में वो गाना गाया था जो हमने वहीं राजस्थान से लिया था। वहाँ उर्मूल की जो टीम थी, सांस्कृतिक मंडली, वो हमारे साथ शुरू में थी। उर्मूल का ऑफिस था पोखरन में, और वो गाना था मैं तुमको विश्वास दूं तुम मुझको विश्वास। तो हमारे खिलाफ नारे लग रहे थे और हम गाना गा रहे थे, और पुलिस उन्हें पीछे ढकेल रही थी और हम आगे बढ़ रहे थे। तो इस तरह से आ, हम गाना गाते गाते आगे बढ़ते चले गए और पुलिस ने उनको ढकेल के पीछे कर दिया। अगले दिन रामदेवरा नाम की बहुत प्रसिद्ध जगह है, धार्मिक स्थल है, वहां पे पत्थर चले हम लोगों के ऊपर। दो साथी हमारे घायल भी हुए, आ, फिर भी हमने यात्रा जारी रखी। और चौथे दिन फलौदी नाम का एक बड़ा कस्बा है जो पोखरन से भी बड़ा, वहां पे वहां के व्यापारियों ने हमारा रास्ता रोक के वो सड़क पे ही बैठ गए। आ, उन्होंने कहा कि वो हमको नहीं जाने देंगे, तो हम लोग भी सड़क पे बैठ गए उनके सामने, और हम अपने गाने गाने लगे और बाकी बातें करने लगे। तो हमने उनसे कहा कि क्योंकि हमारे पास एक साउंड सिस्टम था, हमने उनसे कहा कि आप हमसे आप बात क्यों नहीं करते हैं, आपके जो सवाल हैं उसके हम जवाब देंगे। तो उन्होंने बड़ी एक रोचक बात कही। उन्होंने कहा कि नहीं, हम आपसे बात नहीं करेंगे क्योंकि हमें मालूम है कि आप बहुत बुद्धिमान लोग हैं और आपके पास सारे सवालों के जवाब हैं, तो हम इसमें डायलॉग में नहीं फंसेंगे आपके साथ, लेकिन हम आपको आगे नहीं जाने देंगे। तो हम लोगों ने भी कहा कि भाई ठीक है, जब तक आप हमें रोक के रखेंगे हम भी बैठे रहेंगे। तो इस तरह से तीन दिन यात्रा के शुरू में, वो लगभग तीन महीने की यात्रा थी, डेढ़ हजार किलोमीटर की, हमें रोकने का प्रयास हुआ, लेकिन हमने एक पूर्णतया शांतिपूर्ण तरीके से आ, अपनी यात्रा फलौदी में फिर आखिर में ये हुआ कि आ, हमारे मित्र इस समय जीवित नहीं है, लक्ष्मी चंद त्यागी जी, उन्होंने वहाँ के एस डी एम से बात की, तो एस डी एम ने जाके सिर्फ, वो वहाँ के व्यापारी थे, आ, उनको सिर्फ एक धमकी ये दी कि अगर तुमने ये रास्ता खोला नहीं तो हम तुम्हारा सट्टा बाजार कल से बंद करा देंगे। तो हाँ जी, इतनी धमकी काफी थी। उसके बाद हमारा रास्ता खुल गया और हम वहां से आगे बढ़ गए। और तब तक उनको ये भी मालूम पड़ गया था कि हम लोग रुकने वाले नहीं हैं, और उनको ये भी पता लग गया होगा कि ना तो हम सोनिया Gandhi के एजेंट हैं और ना बिल क्लिंटन के एजेंट हैं, और हम लोग स्वतंत्र कुछ सामाजिक कार्यकर्ता या इस तरह के लोग हैं जो अपने पक्के इरादों के साथ निकले हैं। और फिर वो यात्रा पूरी चली और हमने सारनाथ में उसको तीन महीने बाद खत्म किया। सत्रह हजार हस्ताक्षर इकट्ठे किए गए रास्ते में, जो उन सभी देशों को दिए गए जिनके पास परमाणु हथियार है।
जो लोग आपको रोक रहे थे इस यात्रा में, उनका क्या मानना था? क्या उनको लगता है कि जो परमाणु हथियारों का जो विरोध करते हैं वो कमजोरी के पक्ष में हैं?
हम्म
क्या उनको क्या लगता है? क्या ये विचार है कि परमाणु हथियार माने शक्ति, बल और अहिंसा माने आ, कमजोरी?
हम्म नहीं नहीं वही,
क्या ये मसला है?
जी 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 सही बात है। देखिए, उस समय के प्रधानमंत्री लखनऊ से जीत के आए थे, यहाँ के सांसद थे, और जब परमाणु परीक्षण हुआ तो यहाँ मिठाइयाँ बांटी जा रही थी और पूरा माहौल ये था कि आ, हमने कोई बहुत बड़ी वैज्ञानिक उपलब्धि हासिल की है और आ, हम बहुत शक्तिशाली हो गए। और एक एक नैरेटिव ये भी था कि अब पाकिस्तान क्या, अब तो अमेरिका से भी अब हम टक्कर ले सकते हैं। तो कुल मिला के यही नैरेटिव था कि भारत एक शक्तिशाली देश बन गया है और ये ये जो हमने किया है ये हमने बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली। तो वो ये मान रहे थे और हम लोगों का विरोध इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनका मानना था कि हम लोग वो लोग हैं जो नहीं चाहते कि भारत बहुत महान बने, भारत बहुत शक्तिशाली बने, हाँ हम उस रास्ते में बाधा बन रहे हैं। और हम लोगों का नजरिया तो दूसरा है। हम लोगों का नजरिया ये था कि भाई जो बम जिसकी विभीषिका हिरोशिमा नागासाकी में पूरी दुनिया ने देखी है, हम नहीं चाहते कि उस बम का इस्तेमाल कहीं भी हो। और दूसरा ये कि हथियार से कोई शक्तिशाली बनता नहीं है, ये तो सबने देखा है।
तो जो आगे का रास्ता है दुनिया का, वो एक मानवीय दुनिया होनी चाहिए, बिना हथियारों की दुनिया होनी चाहिए और परमाणु हथियार खत्म होने चाहिए। तो यही हमारा उद्देश्य था कि दुनिया के सारे देश अपने परमाणु हथियार खत्म।
हम्म।
अच्छा, एक बात वो जो कह रहे थे लोग वहां पे पोखरन में, वो ये कह रहे थे कि आप हिंदुस्तान में तो इस तरह की यात्रा निकाल सकते हैं क्योंकि हिंदुस्तान एक लोकतांत्रिक मुल्क है, लेकिन क्या आप पाकिस्तान में भी ये कर सकते हैं?
हम्म।
तो वहां पे ये मेरे दिमाग में आया कि हिंदुस्तान ने चूंकि अपना परीक्षण पाकिस्तान के लिए किया था, पाकिस्तान के खिलाफ बम बनाने के लिए, और फिर आपको मालूम है कि महीना खत्म भी नहीं हुआ था मई का, और पाकिस्तान ने अपने परीक्षण भी कर लिए थे, पाकिस्तान ने अपने बम हिंदुस्तान के लिए बनाए थे। तो अगर परमाणु निशस्त्रीकरण की बात होनी है हिंदुस्तान में, तो वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान का एक संयुक्त अभियान होना चाहिए, वो सिर्फ हिंदुस्तान में बात करके नहीं चलेगा। तो उसी समय हमने तय किया कि हम इस बात को पाकिस्तान में भी जाके जरूर कहेंगे एक दिन। और हमें ये तो मालूम ही पड़ गया था तब तक कि पाकिस्तान के अंदर भी लोग हैं, प्रोफेसर परवेज हुडबॉय हैं, प्रोफेसर ए एच नैयर हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो जो वैज्ञानिक भी हैं और इसका विरोध करते हैं परमाणु परीक्षण का। तो दो हज़ार तीन में Pakistan India People's Forum for Peace and Democracy की मीटिंग में मुझे पहली बार पाकिस्तान जाने का मौका मिला और मुझे बॉर्डर पे वहाँ जो सबसे पहली महिला मिली, सईदा दीप, आ, वो बाद में हम लोग की रात को ट्रेन थी लाहौर से कराची की, सम्मेलन कराची में हो रहा था, तो वो हमारे जैसे वेजिटेरियन लोगों के लिए घर से पराठे बना के लाई थी आलू के। तो उनसे बात होने लगी और उनको मैंने बताया, देखिए मेरा पाकिस्तान आने का सिर्फ एक उद्देश्य ये है कि मैं भारत और पाकिस्तान के बीच में एक पदयात्रा करना चाहता हूँ। तो उन्होंने पूछा पदयात्रा क्या होता है, क्योंकि पाकिस्तान में पदयात्राएं करने का रिवाज नहीं है। तो मैंने उनको बताया कि इस तरह से हम लोग करते हैं हिंदुस्तान में। तो उनको वो वो विचार बहुत पसंद आया और उन्होंने कहा कि आपके साथ, एक तो ये बहुत खुशी की बात थी कि वो इस बात से पूरी तरह सहमत थी कि हाँ ये परमाणु हथियार खत्म होने चाहिए, और दूसरा उन्होंने ये कहा कि आपके साथ कोई और चले ना चले पाकिस्तान के अंदर, लेकिन मैं चलूंगी। तो इससे मेरा मेरा उत्साह बहुत बढ़ा और फिर तो बहुत सारे दूसरे मित्र वहां बन गए। और दो हज़ार पाँच में वो यात्रा हुई दिल्ली से मुल्तान की, अच्छा, आपको ये भी बताता चलूं कि दो हज़ार तीन में ही मेरी फैजल खान से भी मुलाकात हुई।
जी।
N A P M की यात्रा निकली हुई थी प्लाचीमाड़ा से अयोध्या की। आ, ये अटल बिहारी वाजपेयी दो हज़ार चार में दोबारा चुनाव लड़के प्रधानमंत्री बनने की कोशिश कर रहे थे इंडिया शाइनिंग के मुद्दे पे, और लोकसभा से एक साल पहले N A P M ने प्लाचीमाड़ा, जो एक तरीके से हमारी निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण की आर्थिक नीतियों का एक एक उदाहरण था, उसके खिलाफ जो आंदोलन, कोका कोला के खिलाफ जो आंदोलन चल रहा था केरल में, और अयोध्या चूंकि सांप्रदायिक राजनीति का दौर देश के अंदर चल रहा था, इसलिए इन दो चीज़ों को बड़ी चुनौती मानते हुए वो यात्रा निकाली गई थी। और उस यात्रा में मेरठ में फैसल खान से मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या मैं भी इस यात्रा में शामिल हो सकता हूँ? तो मैंने कहा बिल्कुल आप शामिल हो सकते हैं, यात्रा सबके लिए खुली है। फिर हमारी दोस्ती बढ़ती गई और दो हज़ार पाँच की दिल्ली से मुल्तान पदयात्रा की का जो हिंदुस्तानी हिस्सा था दिल्ली से वाघा का, उसकी पूरी तैयारी की जिम्मेदारी फैजल खान ने ली थी। और वो यात्रा फैजल के ही कहने पे हम लोगों ने निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह से शुरू की थी, क्योंकि हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में हमें कोई एक कॉमन थीम चाहिए था और वो Gandhi नहीं हो सकता था, क्योंकि Gandhi के बारे में पाकिस्तान में लोग नहीं इतना जानते हैं और जो जानते भी हैं वो ये मानते हैं कि Gandhi और नेहरू तो पाकिस्तान बनने ही नहीं देना चाहते थे, वो तो जिन्ना ने किसी तरह से बनवा लिया। तो आ, उनको उस दृष्टि से देखा जाता है कि अगर Gandhi की चलती तो पाकिस्तान बनता ही नहीं। तो आ, वहाँ पे हालांकि Gandhi को के के चाहने वाले भी बहुत हैं वहाँ, लेकिन आ, उस तरह से Gandhi एक एक लोकप्रिय व्यक्तित्व नहीं है जिस तरह से हिंदुस्तान और पूरी दुनिया में। आ, तो हमने फिर ये तय किया कि हम सूफी संतों को चुनेंगे क्योंकि वो उन उनकी लोकप्रियता दोनों तरफ। तो हमने फिर ये तय किया कि हम यात्रा निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह से और बहाउद्दीन ज़करिया की मज़ार है मुल्तान में, वहाँ तक निकालेंगे। और पाँच पाँच सौ किलोमीटर दोनों तरफ हो रहे थे। उसी तरह से चुना गया था कि हम दोनों तरफ करीब बराबर चलें, दोनों तरफ के लोग मिल के चलेंगे, ये तय हुआ। और यात्रा के पहले मैं पाकिस्तान गया। करामत अली साहब ने वहाँ की मुख्य जिम्मेदारी ली थी। उन्होंने पाकिस्तानी प्रधानमंत्री से मेरा अपॉइंटमेंट करवाया। शौकत अजीज़, मैं गया इस्लामाबाद, नैयर साहब के घर पे रुका। उनकी पत्नी नवीन ने मुझे बताया कि कई सालों के बाद उन्होंने वेजिटेरियन खाना बनाया। और फिर हम, मैं, नैयर साहब, करामत अली गए शौकत अजीज़ से मिलने, और मैंने जब उनको पूरी यात्रा का मकसद बताया और उनको एक सौ दस हिंदुस्तानी नागरिकों की लिस्ट दी कि हम आना चाहते हैं और हम आपके देश में <coughs> वाघा बॉर्डर से मुल्तान तक चलेंगे और ये मकसद है हमारा। तीन मांगे थी हमारी। एक तो ये कि हिंदुस्तान पाकिस्तान अपने आपसी मसले सारे बातचीत से हल करें और कश्मीर का मसला कश्मीर के लोगों की राय के मुताबिक हल किया जाए। नंबर दो ये था कि दोनों देश अपने परमाणु हथियार तो तुरंत खत्म करें और बाकी अपना जो रक्षा का बजट है वो भी कम करें ताकि हमारे जो बहुमूल्य संसाधन हैं वो दोनों देशों के विकास में लग सकें। और तीसरी मांग ये थी कि पासपोर्ट वीज़ा की व्यवस्था को ख़त्म करके बॉर्डर लोगों के लिए खोल दिया जाए।
बहुत खूब,
तो शौकत अजीज़ ने कहा कि वो हमें अनुमति देंगे, हालांकि बाद में नहीं दी। और हमारे देश में मैं स्वामी अग्निवेश के माध्यम से नटवर सिंह साहब से मिला जो विदेश मंत्री थे, और मैंने उनसे कहा कि पाकिस्तान से हमारे दोस्त आने वाले हैं और अगर आप हमें सिर्फ दिल्ली और अमृतसर का वीज़ा देंगे तो काम नहीं चलेगा, क्योंकि क्योंकि आपको मालूम है कि दोनों देशों के बीच में सिटी स्पेसिफिक वीज़ा देने की परंपरा। तो हमने कहा हमें पूरे रास्ते का वीज़ा चाहिए पाकिस्तान के साथियों के लिए। तो ये बात, इसकी तारीफ करनी पड़ेगी कि नटवर सिंह ने जो वीज़ा दिया वो रास्ते में पड़ने वाले जितने जिले थे वो सारे जिलों का वीज़ा दिया और कहा कि ये वीज़ा इंडिया पाकिस्तान पीस मार्च के लिए।
क्या बात है।
लेकिन हाँ, लेकिन उसमें वहां से वो आ नहीं पाए समय से, क्योंकि पाकिस्तानी इंटीरियर मिनिस्ट्री ने उनको आने की परमिशन नहीं दी वीज़ा मिलने के बाद। ऐसा मेरे साथ भी दो बार हुआ है कि पाकिस्तान का वीज़ा मेरे पास था लेकिन मेरी होम मिनिस्ट्री ने परमिशन नहीं दी वाघा बॉर्डर पार करने की। तो ये एक रिक्वायरमेंट है अगर आप वाघा पार करके जाते हैं कि आ, उनका तो वीज़ा चाहिए ही, अपनी होम मिनिस्ट्री की भी परमिशन। तो आ, लेकिन हम हम इस बात के लिए तैयार थे, हमें मालूम था कि आने जाने में दिक्कत होगी। तो वर्स्ट केस में हमने तय किया था कि हिंदुस्तानी साथी हिंदुस्तान का लेग पूरा करेंगे और पाकिस्तानी साथी पाकिस्तान का लेग पूरा करेंगे। तो नैयर साहब आ गए थे, महेश भट्ट ने मीरा को बुला लिया था जो हिंदी फिल्मों में काम भी कर चुकी हैं। पर ये ये तीनों चलने वाले नहीं थे, ये तो सिर्फ हमारी यात्रा शुरू कराने के लिए आए थे। जो चलने वाले नौ साथी थे वो फाइनली जब हम अपने आखिरी जिले में प्रवेश कर गए थे अमृतसर में, तब वो आए। लेकिन एक अच्छी बात ये रही कि वो ब्यास नदी के पास हम थे तब वो आके हमारी यात्रा में शामिल हुए। और अच्छी बात ये भी थी कि नौ में से पांच महिलाएं थीं और एक महिला ऐसी भी थी जो वहां पे अभी जो सामंती प्रथा है वो भारत से ज्यादा मजबूत है और अभी भी वहां बंधुआ मजदूर रखे जाते हैं जमींदारों द्वारा। तो लाली नाम की महिला थी जिसको एक जमींदार के यहाँ से छुड़ाया गया था। तो वो और सईदा दीप और तीन औरतें और थी। तो हम लोगों ने ब्यास नदी में उतर के एक संकल्प लिया कि हम न तो इस जमीन के बंटवारे को मानते हैं, न पानी के बंटवारे को मानते हैं और न हम इंसान के बंटवारे को मानते हैं। और उसके बाद फिर वो नौ पाकिस्तानी यात्री भी हमारे साथ आखिरी के चार दिन रहे अमृतसर बॉर्डर तक। और एक ढाबे पे हम लोग अमृतसर में बैठे चाय पी रहे थे, तो वहाँ कुछ बी एस एफ के जवान, उनको पता लगा कि हम लोग भारत पाकिस्तान मैत्री और शांति के लिए यात्रा निकाल रहे हैं। एक ने कहा कि हम तो किसी को देख के बता सकते हैं कि कौन हिंदुस्तानी है कौन पाकिस्तानी है। तो हमने कहा कि आप हम में से बताइए कौन पाकिस्तानी है। तो उन्होंने कहा इसमें से कोई पाकिस्तानी नहीं है, ये तो सिर्फ हिंदुस्तानी है। तो हमने फिर उनको बताया कि हमारे बीच में असलम ख्वाजा बैठे हुए थे जो हैदराबाद सिंध से आए थे। तो उसको विश्वास ही नहीं हो रहा था, फिर उनका पासपोर्ट दिखाया गया तब उसको विश्वास। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण घटना हुई उस इस पूरी यात्रा वो ये कि जलंधर आ, हम पहुंचने वाले थे आ, या जलंधर पार कर गए थे और पीछे से एक सरदार जी साइकिल चलाते हुए आए और उन्होंने मुझे रोका और बोले कि आप आप ही इस यात्रा का संचालन कर रहे हैं। मैंने कहा हाँ मैं ही कर रहा हूँ। तो मुझे लगा कि शायद वो कहेंगे कि आइए हमारे गुरुद्वारे में चाय पीजिए, लंगर खाइए, लंगर छकिए जैसा वो कहते हैं। तो मैंने कहा जी बताएं क्या बात है। तो उन्होंने कहा आपका ये जो पर्चा है, आ, अच्छा हमारी यात्रा का एक व्यक्ति को छोड़ के बाकी किसी ने विरोध नहीं किया था। वो एक गुरुद्वारे में एक सज्जन थे, लेकिन बाकी सब जगह स्वागत हुआ स्वागत हुआ या लोग फिर आ, कोई बहुत ज्यादा उससे जो विरोधी भी थे वो कोई बहुत ज्यादा एंगेज करने की कोशिश नहीं कर रहे थे। जैसे पोखरण में हुआ था विरोध, इस यात्रा का कहीं कोई विरोध नहीं हुआ। तो आ, सरदार जी ने कहा आपके आपके इस पर्चे में गड़बड़ी है। मैंने कहा क्या गड़बड़ी है? तो उन्होंने बोला आपकी जो तीन मांगे हैं उनका उनका क्रम गलत है। मैंने कहा कैसे? तो उन्होंने बोला कि आपकी जो मांग नंबर तीन है, यानी कि पासपोर्ट वीजा की व्यवस्था को खत्म किया जाए और बॉर्डर खोला जाए, वो मांग नंबर एक होनी चाहिए, क्योंकि अगर अगर बॉर्डर खुल जाएगा तो फिर हिंदुस्तान पाकिस्तान की आपसी समस्याओं पे बातचीत से हल भी निकल आएगा और फिर आपको सेना रखने वगैरह की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, फिर तो रक्षा बजट अपने आप ही कम हो जाएगा। और मैं उस सरदार जी की तरफ देख रहा था। <laughs> मैंने पूछा कि आप करते क्या है? तो मुझे लगा कि हो सकता है कोई बहुत बड़ा बुद्धिजीवी हो, देखने में साधारण लग रहा हो, साइकिल से आया है। उसने बोला नहीं, मैं गुरुद्वारे में कीर्तन गाता हूँ, ताड़ी कीर्तन गायक हूँ। तो वो वो मेरे लिए बहुत ही एक, जिसको कहते हैं ना, हम्बलिंग मोमेंट था कि एक आम इंसान की जो समझ है वो हमारे जैसे जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो कई बार ये मान लेते हैं कि हमें ही मालूम है कि क्या समाधान होते हैं समस्याओं के, तो उसने एक एक मिनट में हमारी जो पूरी ये जो पूरी एक धारणा थी कि पढ़े लिखों को मालूम है ये सारी चीजें और आम लोग नहीं समझते हैं, ये पूरी उसने चकनाचूर कर दी।
हम्म।
और दूसरी बात ये कि आ, मतलब उसने जो बात कही थी वो इतनी बुद्धिमानी की बात थी, इतनी कॉमन सेंस की बात थी, जो मेरे दिमाग में नहीं आई जब मैं पर्चा लिख रहा था। तो ये आ, मेरे लिए बहुत ही बड़ा एक सीखने वाला अनुभव था।
हम्म।
और दूसरी दूसरा एक जो अच्छा अनुभव ये हो रहा था वो ये कि जब पढ़े लिखों के बीच में हम इसको पढ़ते थे मांग को, तो तीसरी मांग को जैसे ही मैं पढ़ता था तो हॉल में सन्नाटा छा जाता था कि अरे आप क्या बात कर रहे हैं, आप बॉर्डर खोल देंगे, सारे आतंकवादी पाकिस्तान से हिंदुस्तान में आ जाएंगे। तो हमें बताना पड़ता था कि नहीं, जब आतंकवादी आते हैं, जैसे बम्बई में आए थे, तो वो पासपोर्ट वीजा लेके नहीं आते हैं, वो तो वो तो जो है उनको जब आना होता है तो आ ही जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि मामला एक तरफा है, कुछ हम भी भेजते हैं। लेकिन जब गांव में जब हम पढ़ते थे ये तीसरी मांग, तो तालियां बजती थी, क्योंकि गांव वाले और गांव वाले कहते थे कि जो सैतालीस में हुआ गलत हुआ। वो कहते थे हमने हमने खुद मारा अपने मुस्लिम, अपने जो गांव के रहने वाले लोग थे हमारे, हम उनको चाचा कहते थे, हम उनको फला नाम से पुकारते थे, लेकिन हमने मारा और उनकी लाशें उन कुओं में डाली, लेकिन हमसे गलती हुई और और जो हुआ बहुत गलत हुआ और हम उसके लिए बहुत शर्मिंदा हैं। जो बयालीस में सैतालीस में जो मारकाट हुई, सांप्रदायिक मारकाट, और सबकी रिश्तेदारियां सीमा के उस पार।
लेकिन सैतालीस के बाद से उनको मौका ही नहीं मिला जाने का। कई लोग, चूंकि हम पैदल चल के जा रहे थे तो लोगों को लगता था कि ऐसे ही चलते चलते हम पाकिस्तान में अंदर घुस जाएंगे, तो वो पूछते थे हम भी आपके साथ चल सकते हैं क्या? तो हमको बताना पड़ता था कि नहीं भाई, बॉर्डर पे तो पासपोर्ट और वीजा लगेगा ही। तो वो बड़ा निराश होते थे।
हम्म हम्म हम्म
तो पंजाब के गांव में ये बहुत एक मजबूत सेंटिमेंट है कि रिश्ते सामान्य होने चाहिए। आप देखिए करतारपुर का जब गलियारा खोला तो उसको लेके कितना उत्साह था। मोदी साहब जब जो जिनको जो कोई मौका नहीं चूकते हैं आ, पाकिस्तान के खिलाफ बोलने का, आ, लेकिन जब करतारपुर साहब का गलियारा खोला इमरान खान ने, तो उस दिन उनको इमरान खान की तारीफ करनी पड़ी जो आम तौर पे उनके खिलाफ बोलते हैं। तो ये सेंटिमेंट सेंटिमेंट इतना इतना मजबूत है बॉर्डर के एरिया में कि बॉर्डर खोलने चाहिए।
हम्म।
ये बहुत लोकप्रिय डिमांड है जिसको हिंदुस्तान में बाकी जगह लोग नहीं समझते हैं।
जी जी।
तो
अ, Sandeep, हम ये भी देखें लेकिन कि हमसे बहुत लोग ये सवाल पूछते हैं, जो हम लोग जो अहिंसा के पक्ष में रहते हैं, कि भैया आप लोग टेररिस्ट को तो जूझ नहीं पाते हो, अहिंसा से हम टेररिस्ट को कैसे आ, हा, मतलब डिफीट करेंगे।
जी
तो उस पे आप थोड़ा आ, समझाइए या आप अपनी आप अपना दृष्टिकोण बताइए। अहिंसा से जिस इंसान ने तय किया हुआ हो कि मैं तो शस्त्रों के बल पर बेगुनाहों की हत्या करके भी अपनी बात मना लूंगा, ऐसे टेररिस्ट से अहिंसा कैसे जूझ सकती है?
देखिए वो कठिन सवाल है, उसको हम अगर एक मिनट के लिए छोड़ भी दें तो हम हम कम से कम जो जो हिंसा गैर जरूरी है, जैसे आप देखिए भारत और चीन के बीच में एक बहुत लंबे समय से एक संधि थी कि सैनिक एक दूसरे के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे। वो अभी गलवा में जो घटना हुई उसके बाद वो वो संधि टूटी। और पाकिस्तान सीमा पे भी आप देखिए कि रोज सैनिक मरते हैं, और ये हमेशा आतंकवादी नहीं होते हैं जो जो हमारे सैनिकों को मारते हैं, कई बार सेना के के जवान एक दूसरे को मारते हैं। तो हमारा हमारा प्रयास ये था कि कम से कम ये जो गैर जरूरी हिंसा है इस पे तो आपको मैं मजेदार बात बताऊं कि दो हज़ार अठारह में मैं चूंकि अहमदाबाद हर एक वर्ष जाता हूं पढ़ाने के लिए वहाँ, तो अठारह में हमने एक यात्रा निकाली थी अहमदाबाद से नडा बेट की, जो पाकिस्तान गुजरात बॉर्डर, और उसमें भी यही सारी मांगे थी। और एक मांग हमने ये जोड़ दी थी कि जिस तरह से भारत और चीन के बीच में समझौता है कि सैनिक एक दूसरे पे गोली नहीं चलाएंगे, उसी तरह से कम से कम भारत और पाकिस्तान की सरकारें ये तय करें कि हम एक दूसरे पे गोली नहीं चलाएंगे। आतंकवाद से तो आपको निपटना पड़ेगा, और वो हिंदुस्तान के लिए भी समस्या है और हिंदुस्तान से ज्यादा पाकिस्तान के लिए समस्या है।
बिल्कुल।
जब जब बंबई की घटना के बाद पहला डेलीगेशन गया था कुलदीप नैयर के नेतृत्व में, और जरदारी उस दिन गए हुए थे चीन, उनकी बहन Faryal Talpur member of national assembly वहाँ की थी उस समय, बेनजीर भुट्टो के घर में मीटिंग हो रही थी उनके डाइनिंग टेबल पे, और जब फरियाल तालपुर ने जब कुलदीप नैयर साहब ने फरियाल तालपुर से कहा कि देखिए आपके यहाँ से आतंकवादी आए और हमारे एक सौ साठ के ऊपर लोगों को मार डाला, तो आपको मालूम है फरियाल तालपुर ने क्या कहा? उसने कहा कि नैयर साहब आपके तो एक सौ साठ ही लोग मरे ना, हमारे तो छह से सात हजार लोग इन लोगों ने मार डाले और हम इनका कुछ कर नहीं पा रहे ना, हमें तो आपकी मदद चाहिए कि हम इनको कैसे कैसे इन पे नियंत्रण स्थापित करें। तो आतंकवादियों से तो देखिए सरकारों को निपटना पड़ेगा, हाँ, और उसके लिए मिलजुल के ही काम करना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए देशों के बीच में हम दुश्मनी मान लें, लोगों के बीच में दुश्मनी मान लें, हमारे सैनिक एक दूसरे को मारें, ये ये कहाँ तक जायज है? तो ये बात जब हम कहते हुए जा रहे थे तो नरेंद्र मोदी की जो बीवी है यशोदा बहन, वो हमारे मित्र हैं एक, उनको यात्रा में ले आए, तो वो आधे घंटे के लिए हमारी यात्रा में थी, और अठारह की बात बता रहा हूँ आप। और यशोदा बहन को हमने समझाया, वो बहुत साधारण महिला है, प्राइमरी स्कूल में पढ़ाती थी, तो मैंने यशोदा बहन को बताया कि हम इसलिए यात्रा निकाल रहे हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो जो सैनिक एक दूसरे के ऊपर गोली चलाते हैं वो ना चलाएं, और ना हमारे सैनिक मरे ना उनके सैनिक मरे। तो आपको मालूम है यशोदा बहन ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जैसे मैंने जब नरेंद्र मोदी जी चुनाव लड़ने गए थे बनारस से, मैंने भगवान से कामना की थी कि वो वहां से जीत जाए। मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि भारत और पाकिस्तान के बीच में दोस्ती और शांति स्थापित हो और दोनों तरफ के लोगों का मरना बंद हो। ये उन्होंने कहा था, ये रिकॉर्डेड है। तो हमारी तो सिर्फ ये कोशिश है कि कि कम से कम कुछ हम कदम तो उठाएं शांति की तरफ। और हम वो वाला बॉर्डर भी खुलवाना चाहते थे क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो हमारे चार स्टेट्स हैं जो जिनके बॉर्डर पाकिस्तान से लगते हैं, सिर्फ गुजरात एक ऐसा स्टेट है जहां से कोई रास्ता नहीं है पाकिस्तान का। तो हमारी ये भी मांग थी कि वो सीमा खोली जाए, तो उसको लेके यात्रा निकाली थी। तो हमारी सिर्फ ये छोटी छोटी कोशिशें हैं कि ये चीजें हो जाएं। और <clears throat> होंगी, पूरा भरोसा है कि दोनों देश मिलके कुछ वहां पे व्यवस्था करें प्रबंधन की, और कश्मीर को कुछ हद तक जो स्वायत्तता दी जाए।
जी। ये किस हद तक समय का तकाजा है कि it will take time for these things to happen, और किस हद तक कार्य को बढ़ाने की बात है कि भाई जब तक आ, समाज में एक उस प्रकार की मोबिलाइजेशन नहीं होगी तो केवल अपने आप समय के इंतजार करने से ये बातें नहीं बनेंगी। एक तो ये आप थोड़ा इस पे रोशनी डालिए, और क्या आपको भी लगता है कि जहां तक समाज में माहौल तैयार करने की बात है तो ये पिछले पांच छह सालों में वो माहौल, वो जो सामाजिक माहौल है वो ऑपोजिट दिशा में गया है, आ, क्या आपको भी ऐसा लगता है?
<coughs> जहां तक इंतजार की बात है, देखिए इंतजार हमें समय का नहीं करना है, इंतजार हमें सही नेतृत्व का करना है। जैसे मैं मैं इस बात को लिख लिख चुका हूं कि ये पहली बार हिंदुस्तान पाकिस्तान के संबंधों में हो रहा है, जबकि पाकिस्तान दोस्ती करना चाह रहा है और हम हम अपना हाथ नहीं बढ़ा रहे। इमरान खान, आपको याद होगा, उसने आते आते सबसे पहली बात कही थी कि हम हिंदुस्तान के साथ अच्छे रिश्ते चाहते हैं और मुझसे अच्छा कोई हो नहीं सकता हिंदुस्तान से अच्छे रिश्ते करने के लिए, क्योंकि मैं मैंने हिंदुस्तान में जगह जगह क्रिकेट खेली है और मैं मैं लोगों को जानता हूँ। और जिस तरह से उन्होंने नवजोत सिंह सिद्धू को बुलाया अपने स्वेरिंग इन सेरेमनी में, और उनके फॉरेन मिनिस्टर की तो मैंने अभी तक बात ही नहीं की आपसे। जब हमारी यात्रा पहुंची, अच्छा हमें पाकिस्तान में चलने का की अनुमति नहीं मिली, आ, तो सईदा दीप ने prime minister, home ministry, interior ministry कहते हैं, वहां जाके धरना दिया। धरना मतलब ऐसा नहीं जैसा हम लोग देते हैं, वो सुबह दस से पाँच जाके इंटीरियर मिनिस्ट्री के ऑफिस में बैठ जाती थी और कहती थी कि देखिए हम लोग हिंदुस्तान होके आए हैं, भले ही हम चार दिन गए, लेकिन आप हमारे हिंदुस्तानी लोगों को आने दीजिए। तो चूंकि हिंदुस्तान ने लॉन्ग नौ लोगों को वीजा दिया था, तो पाकिस्तान ने दस लोगों को वीजा दिया, जबकि लिस्ट हमारी एक सौ दस की थी जो मैंने शौकत अजीज को दी थी, और मेरे दो बच्चे गए थे, तो हम बारह लोग गए थे। हमें चलने की अनुमति नहीं दी, हमें कहा गया कि आप गाड़ियों से चले जाइए। और हमारे साथ निजामुद्दीन औलिया दरगाह के गद्दी नशी भी आ गए थे, और मुझे ये मालूम नहीं था कि वो वो वहाँ पे निजामुद्दीन औलिया दरगाह या अजमेर शरीफ दरगाह के कितने फॉलोअर्स हैं। तो <coughs> वहां पे हम साहिवाल चीचावतनी होते हुए पहुंचे मुल्तान, तो ऐसी भीड़ उमड़ आई थी सड़कों पे कि पहले तो हमें ये मुगालता हो गया कि ये ये हम जो जिस मकसद को लेके निकले हैं उसके सपोर्ट में लोग आए। लेकिन लेकिन जब हमारी मीटिंग शुरू हुई तो हमने देखा कि सब लोग आके निज़ामी साहब की मुट्ठी में कुछ कागज़ पकड़ा के जाते थे। तो मैंने निज़ामी साहब से पूछा कि ये लोग आपको क्या दे के जा रहे हैं? तो बोले कि ये वो लोग हैं जो कभी हिंदुस्तान जा नहीं पाएंगे वहां पे अपनी दुआ पढ़ने के लिए, तो ये अपनी दुआ मुझे लिख के दे रहे हैं कि मैं जाके इनके बिहाफ पे वो दुआ वहां पढ़ूं निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह पे। और मुझे समझ में आया कि वो जो भीड़ उमड़ी थी वो निज़ामी साहब के लिए उमड़ रही थी कि हजरत निज़ामुद्दीन औलिया दरगाह के निज़ामी साहब।
ये कहाँ पे हुआ? लोकेशन क्या थी इस इस किस्से की?
ये साहिवाल और चीचावतनी और और मुल्तान। लेकिन उस दिन का माहौल ऐसा था मुल्तान में कि शाह महमूद कुरैशी ने अपने भाषण में कह दिया कि जिस दिन जिस तरह से दो जर्मनी एक दिन एक हो गए थे, एक दिन जरूर आएगा जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक हो जाएंगे। ये हमने नहीं कहा, ये शाह महमूद कुरैशी ने उस दिन कहा। तो आप समझ सकती हैं कि क्या माहौल बना होगा।
हम्म
तो इस समय जो लीडरशिप है पाकिस्तान में, अगर हमारे तरफ भी ऐसी लीडरशिप होती या मनमोहन सिंह ही होते, तो आप ये तय मानिए कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की समस्या का काफी हद काफी हद तक हल निकल गया होता।
हम्म
लेकिन दुर्भाग्य है कि जब हम दोस्ती चाहते थे तब उनके यहाँ लोग दोस्ती नहीं चाहते थे, तब उनके यहाँ जियाउल हक जैसे लोग थे, और अब वो दोस्ती चाह रहे हैं तो अब हमारे यहाँ ऐसे लोग नहीं हैं जो दोस्ती चाहते हैं। तो ये दुर्भाग्य है।
हम्म Gandhi सॉरी सॉरी
तो एक समय ऐसा आएगा, एक समय जरूर ऐसा एक समय जरूर ऐसा आएगा जब दोनों तरफ ऐसी लीडरशिप होगी जिसको ये बात समझ में आएगी, और तब ये फैसला हो जाएगा।
पार्टीशन से जुड़ा हुआ जो खौफनाक हत्याकांड हुआ, उसके बाद Gandhi जी खुद तो बहुत निराश थे अपने उनके एक्सपेरिमेंट के बारे में, लेकिन वो मरते दम तक ये कहते गए कि अहिंसा अंततः विजय होगी, मानवता का भविष्य जो है वो अहिंसा से ही जुड़ा हुआ है। तो ये पिछले सत्तर सालों में आपको क्या लगता है कि ये उनके उस विश्वास को और कायम करने के लक्षण दिखे हैं कि नहीं?
जब हम पाकिस्तान जाते हैं तो यहाँ से लोग जो है हमको आगाह करते हैं वो कहते हैं कि वो सोचते हैं कि ये पता नहीं कैसा आदमी है, पाकिस्तान जा रहा है, पता नहीं जिंदा लौटेगा भी कि नहीं। लेकिन मेरी अभी तक की दस यात्राओं में मुझे कभी भी नहीं लगा कि मैं किसी दूसरे देश में हूँ। दुश्मन देश तो छोड़ ही दीजिए, क्योंकि ये दुनिया का एकमात्र मुल्क है जहाँ पे जो भाषा मैं बोलता हूँ वही भाषा वहाँ बोली जाती है और समझी जाती है, और हमारा रहन सहन खान पान सब एक जैसा है। तो आ, <coughs> आ, लोगों के बीच में तो मुझे कहीं नहीं दिखाई पड़ता को, कि कोई वैमनस्यता है। और मैंने आपको बॉर्डर के एरियाज के ग्रामीण इलाकों की बात बताई। लोगों की चाहत है कि आ, कि बॉर्डर खुलने चाहिए, दोस्ती होनी चाहिए, शांति स्थापित होनी चाहिए। ये जो हमारी राजनीति है दोनों तरफ की, ये इसको नहीं होने दे रही। और ठीक वही बात जो देश के अंदर का सांप्रदायिक माहौल है, और पिछले छह साल से ये बिगड़ने के बावजूद अभी हमने लॉकडाउन के समय में देखा कि हमने यहाँ लखनऊ के अंदर रसोइयाँ चलाई थी, कम्युनिटी किचन्स, और कई जगह ऐसा था कि हिंदू मुस्लिम मिलके चला रहे थे और कहीं कोई फर्क नहीं था। तो हमने तो ये देखा है कि जमीनी स्तर पे लोगों के बीच में जो एक दूसरे के प्रति जो एक लगाव है, उसमें कहीं कोई कमी नहीं आई है। लोग समझते हैं कि ये जो जो कुछ भी हो रहा है वो राजनीति के लिए हो रहा है, और लोगों ने अब मान भी लिया है कि कि ये ये सब राजनीति ही है। हिंसा हिंसा मानने वाले तो बहुत कम होते हैं, करने वाले तो और भी कम होते हैं। और ये दुर्भाग्य है कि हिंसा की बातें पता नहीं क्यों कई बार ऐसा भी होता है देखिए कि हम अपने लिए कोई हथियार नहीं रखेंगे अपनी सुरक्षा के लिए, लेकिन देश परमाणु हथियार बनाए इसकी इसका हम समर्थन कर देते हैं, क्योंकि हमारी हमारी जो समझ है राष्ट्रवाद के बारे में वो वो अभी सही नहीं है। हमने राष्ट्र को भी जैसे जाति और धर्म इंसान को बांटने की श्रेणियां हैं, उसी तरह से राष्ट्र को भी मान लिया है। तो अगर इसको अच्छी तरह से पहचाना जाए कि राष्ट्र भी उसी तरह से जाति और धर्म जैसी इंसानों को बांटने वाले ही एक श्रेणी है जो इंसानों को लड़ाने का काम करती है, तो फिर हम उस सोच से मुक्त हो सकते हैं जिसमें कि हम अपने देश के लिए परमाणु हथियार रखने का समर्थन कर देते हैं। अगर हम अगर हम उस चीज को समझेंगे कि नहीं, अंततः तो सारे मनुष्यों को मिलजुल के रहने में ही उनका उनका भला है और शांति और सद्भावना रहेगी तभी हर एक इंसान सुखी रहेगा। ये बात जब सबको समझ में आ जाएगी तो फिर हम इस तरह की राजनीति का भी समर्थन नहीं करेंगे। तो ज्यादातर लोग इस चीज को मानते हैं, लेकिन एक राजनीतिक माहौल होता है, एक एक हवा चलती है जिसमें लोग बह जाते हैं।
हम्म।
लेकिन सौभाग्य ये है और मेरे जमीनी अनुभव मेरा ये बताता है कि अभी एकदम जमीन पे चीजें उतनी बिगड़ी नहीं है जितना कि हमें अपनी मीडिया में दिखाई पड़ता है। आप देखिए, ये जो हमारे यहाँ कानून आया है लव जिहाद को रोकने वाला, आज की तारीख में भी तो हिंदू मुसलमान शादी कर ही रहे हैं ना, तभी तो ये इनको केस मिल रहे हैं। अगर अगर ऐसा होता कि इनकी सांप्रदायिक राजनीति सफल हो जाती तो हिंदू मुस्लिम को शादी ही नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन आज भी आपको ऐसे नौजवान नवयुवतियां मिलेंगे हिंदू मुस्लिम जो एक दूसरे के साथ शादी करने को तैयार हैं। अभी जमीनी स्तर पे लोग ठीक हैं, उनके जो मूल्य हैं, आपसी जो सद्भाव वगैरह है वो सब बना हुआ है, उसमें बहुत ज्यादा बिगाड़ नहीं आया। मेरा एक आश्रम है यहाँ से साठ किलोमीटर दूर हरदोई में। हरदोई एक बहुत गरीब पिछड़ा इलाका है उत्तर प्रदेश का। अपने जो विकास के माप मापदंड है उसके हिसाब से हरदोई और सीतापुर लखनऊ के उत्तर प्रदेश के सबसे पिछड़े जिले माने जाते हैं। और वहाँ पे दलित आबादी काफी है, आ, लोग गरीब हैं, लेकिन बंदूक रखने का शौक है लोगों को। तो गरीब आदमी भी चाहता है कि मेरे कंधे पे बंदूक लटकनी चाहिए, भले ही उसके पैर में चप्पल ना हो और और वो साइकिल लेके चल रहा हो। तो ऐसे आपको कई लोग मिल जाएंगे। <coughs> यहाँ पे हमने एक ये जो पूरी हथियारों की संस्कृति है इसको इसको अप्रासंगिक बनाने के लिए एक एक चीज प्रचलित की, और वो ये थी कि हम अपनी सभाओं में खुल के कहते थे कि भाई बहादुर लोगों को तो कोई हथियार रखने की जरूरत है नहीं, जो डरपोक है वो हथियार रखते हैं। और हमने ये ये खुल के कहना शुरू कर दिया कि हमारी मीटिंगों में कोई डरपोक आदमी ना आए, और जो हथियार लेके आए हैं वो वो कृपा करके हमारी मीटिंग से बाहर चले जाएं, क्योंकि ये बहादुर लोगों की मीटिंग। तो इससे जो क्षेत्र के जो दलित गरीब लोग थे उनके अंदर बहुत उत्साह बढ़ता था। तो आ, हमने जब सोशल ऑडिट के पहले एक जनता जांच आ, हमने की, कुछ गांवों का हिसाब किताब आर टी आई में निकलवा के, और जो हमारे इलाके का एक ऐसा गांव था जहां काफी एक दबंग प्रधान था, और वो अपने कमीज के बटन खोल के रखता था ताकि उसके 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 अंदर जो पिस्तौल उसकी वो जो है बेल्ट वो दिखाई पड़े। तो हमने उसके पूरे गांव का हिसाब किताब निकाल के और हम उसके गांव में पहुंच गए नापने वाला फीता लेके, और कॉपी कलम वगैरह लेके कि हम अब इस गांव के विकास के काम की जांच करेंगे। और जब वहां लोग पहुंचे, <coughs> चूंकि वो एक बड़ी संख्या थी लोगों की, गांव के लोग भी थे, कुछ गांव के बाहर के लोग भी थे। और फिर हमने जब अपनी बातें शुरू की और ये सारी बातें कही हथियार को लेके भी कि भाई बहादुर लोग तो हथियार रखते नहीं है और ये हमारा अधिकार है, हमें हिसाब किताब मिला है सूचना के अधिकार के तहत, और हम देखना चाहते हैं कि कागज में जो खड़ंजा लिखा है, जो ईंटे की सड़क बनाई जाती है, वो उतनी चौड़ी उतनी लंबी है कि नहीं जितना लिखा है, और जो हैंडपंप बताए गए हैं वो लगे हैं कि नहीं। तो जब हमने ये ये जांच का काम किया तो उस दिन पूरे गांव ने देखा कि जो आदमी जिसकी दादागिरी चलती थी पूरे गांव पे, उस दिन उसके चेहरे की चमक उतर गई थी। <laughs> और उसके बाद फिर वो चुनाव भी हार गया। तो फिर हमने बड़ा काम ये जो हाथ में लिया सोशल ऑडिट का, N R E G S का, इसमें हम एक एक करके पांच ब्लॉक हमने कर लिए, दो हरदोई के और तीन उन्नाव जिले के। तो उन्नाव में जब हम मियागंज ब्लॉक में पहुंचे, और ये वो इलाका है जहां कुलदीप सिंह सेंगर का गांव है, जो हाल में ही जिनको सजा हुई है, वो एक लड़की का जो बलात्कार हुआ और और उसके परिवार में हत्या भी हुई लोगों की। तो हमें कुलदीप सिंह सेंगर के गांव में नहीं जाने दिया गया। वहां हमें हथियार दिखा के हमारे कार्यकर्ताओं को कहा गया कि इस गांव में आप कोई ऑडिट वगैरह नहीं करेंगे, यहाँ से आप आए हैं, चुपचाप रात को रुकिए और सुबह चले जाइएगा। और मैं ब्लॉक के हेडक्वार्टर पे रहता था और हमारे दस दस साथी दस टीमें बना के गांव-गांव में जाते थे। इस तरह से हम एक हफ्ते में पचास से साठ गांव पूरा करते थे। और वहां के सारे ग्राम प्रधान इकट्ठे हो गए कि ये ऑडिट हम नहीं होने देंगे, क्योंकि इससे उनका करप्शन जो है वो वो उजागर हो रहा था। तो आ, हमारी सारी टीमें वापस आ गई गांव से लौट के, और बताया गया कि उनको धमकाया जा रहा है हथियारों से। तो हमने फिर तय किया कि जो हम सौ लोग हैं जो ऑडिट करने वाले थे, तो मैंने जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर थे उनसे कहा कि देखिए, ऑडिट करना तो हमारा कानूनी अधिकार है, क्योंकि ये ये जो ये जो महात्मा Gandhi ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना है, ये कानून के तहत चल रही है, तो हम ये तो करेंगे ही, ये हमारा कानूनी अधिकार है। और अगर आप अगर ये ग्राम प्रधान लोग हमको नहीं करने देंगे और आप हमारा सहयोग करने के बजाय उनका सहयोग करेंगे, तो हम सौ लोग यहीं पे अनशन पे बैठने वाले हैं।
तो जब हमने ये कहा तो वो बी डी ओ साहब भी थोड़ा घबराए। उन्होंने तब ग्राम प्रधानों को तुरंत फोन किया और एक मीटिंग कराई। वहां पे सारे ग्राम ग्राम प्रधान आए और हम लोग बैठे और फिर वहां एक खुले माहौल में वार्ता हुई। और फिर मैंने उनको समझाया, मैंने कहा देखिए आप इसको ये क्यों मान रहे हैं कि हम आपके खिलाफ कोई काम कर रहे हैं, आप तो आज आ, आज ग्राम प्रधान है, हो सकता है अगली बार ना रहे। हमारा तो मकसद ये है कि जो जनता के लिए पैसा आया है, जिससे जनता का काम होना है, वो काम ठीक से हो और उसका लाभ जनता को मिले। और आप अच्छा काम करेंगे तो भाई आप फिर चुनाव जीत सकते हैं ग्राम प्रधान का। तो ये सारी बातें जब उनको समझ में आई, दो ढाई घंटे वार्ता चली, तो वही लोग जो पहले हमारा विरोध कर रहे थे वो हमसे ये शिकायतें करने लगे कि अब आप बताइए हम कैसे काम करा सकते हैं जब जो इंजीनियर है वो हमसे सा, सात परसेंट कमीशन ले लेता है, सात परसेंट कमीशन हमसे वो जो पंचायत का सेक्रेटरी है वो ले लेता है, और पंद्रह परसेंट कमीशन तो बी डी ओ साहब ले लेते हैं, तो तीस परसेंट जब हम पैसा कमीशन में दे देंगे तो हम कैसे काम कराएंगे। <coughs> तो मैंने उनको कहा कि देखिए आपकी जो बातें हैं वो भी हम रखेंगे और जब हमारी ऑडिट पूरी होगी तो यहाँ बड़े अधिकारी आएंगे, जिले से जिलाधिकारी आएंगे, लखनऊ से कमिश्नर साहब आएंगे, आप उनके सामने ये बातें रखिए। तो एक सौहार्दपूर्ण माहौल में बातचीत खत्म हुई और हमने ऑडिट का काम फिर आगे बढ़ाया। कुलदीप सिंह सेगर के गांव में हम फिर भी नहीं जा पाए, लेकिन बाकी जो ग्राम प्रधान हमें रोक रहे थे उन्होंने फिर अपने यहाँ ऑडिट होने दी, वो ऑडिट पूरी हुई। और आखिरी दिन का माहौल ऐसा था ब्लॉक पे कि उस हॉल में जनता भी थी, अधिकारी भी थे और जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं ग्राम प्रधान वगैरह वो सब थे एक ही जगह, और वहाँ खुल के बातें हुई और जो बातें थी वो सबके सामने आई। तो इस तरह का माहौल हम बना पाए क्योंकि हमने ये तय किया कि हम इस तरीके से काम करेंगे।
हम्म। मतलब एक फियरलेसनेस का एटमॉस्फेयर बना, निर, निर्भयता का माहौल बना।
तो इस तरह की सफलता। हाँ हाँ जी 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 जी। एक और कार्यक्रम का मैं जिक्र करना चाहूंगा जो बहुत महत्वपूर्ण है, वो वो छूट रहा था लेकिन अभी आपने जब कहा तो याद आ गया। जो आम आदमी पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है संजय सिंह, सुल्तानपुर में रहते थे उस समय, वो रघु ठाकुर जी की पार्टी में थे और उन्होंने एक प्रोग्राम आयोजित किया अशोक सिंघल तब जिंदा थे, विश्व हिंदू परिषद का त्रिशूल बांटने का कार्यक्रम था सुल्तानपुर में, और संजय ने वहां पे, संजय उस समय एक अनूप संडा है, उनके वरिष्ठ साथी, उनके साथ काम करते थे, उनके सहयोगी थे वो। संजय ने वहां एक प्रोग्राम तय किया, एक पैरेलल मंच लगा के उन्होंने तय किया कि हम भगवत गीता बांटें, और मुझसे बिना पूछे उन्होंने मेरे नाम की घोषणा कर दी कि वो आएंगे और वो यहाँ पे गीता बांटेंगे। फिर उन्होंने मुझे बताया कि संदीप भाई एक कार्यक्रम तय हो गया और आपको आके गीता बांटनी। तो मैंने कहा संजय भाई मुझसे पूछ तो लिया होता, मैं तो नास्तिक आदमी हूँ, अब आप मेरे हाथ से गीता बंटवाओगे तो ये तो ठीक नहीं लगेगा। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं उनकी बात में कुछ दम दिखा, क्योंकि अयोध्या भी हम जाते रहे हैं और अयोध्या में हम लोगों का एक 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 योजना है कि एक सर्वधर्म सद्भाव केंद्र बने, एक ट्रस्ट बन गया है जिसमें फैजल भी एक ट्रस्टी हैं और आचार्य जुगल किशोर शास्त्री अयोध्या के, उनके मंदिर की जगह पे ये ट्रस्ट बनना है। तो सुल्तानपुर में आ, आ, ये जो प्रयोग था ये मुझे लगा कि ठीक है, इसको करना चाहिए। तो मैंने बहुत सोच के एक तर्क ये निकाला और उस दिन मैंने मन से कहा कि देखिए मैं तो नास्तिक हूँ, मैं तो भगवान को नहीं मानता, लेकिन राम और कृष्ण हमारे सांस्कृतिक प्रतीक हैं, जो उनको भगवान मानते हैं उनका मैं सम्मान करता हूँ, और मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि जैसे महाभारत की लड़ाई में कृष्ण ने लड़ाई में शामिल न होते हुए सत्य का साथ दिया, उस तरह से आप हमारी ये जो लड़ाई है सांप्रदायिकता के खिलाफ, इस इसको आप लड़िए मत। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप लड़िए, लेकिन आप कम से कम सत्य का साथ दीजिए। और इसलिए हम आज यहाँ से गीता बांट रहे हैं। और हमने भगवत गीता पे विनोबा की जो टिप्पणी थी वो उसको हमने बांटा, साथ में गुलाब का फूल भी था। और हमारे हमारी ऑडियंस में भी मुस्लिम थे और हमारे मंच पे भी मुनीजा रफीक खान थी जो बनारस के Gandhi इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडीज की रजिस्ट्रार हैं। और हमारे कार्यक्रम में अशोक सिंघल के कार्यक्रम से आठ गुना ज्यादा लोग थे। और हमने ये घोषणा की कि अब विश्व हिंदू परिषद जहां जहां त्रिशूल बांटेगा उत्तर प्रदेश में, हम वहां बगल में मंच लगा के गीता बांटेंगे। और आपको ये बता दें कि उसके बाद से विश्व हिंदू परिषद ने उत्तर प्रदेश में त्रिशूल नहीं बांटे। और जितनी देर में हम सुल्तानपुर से लखनऊ आए वापस, एक सौ छत्तीस किलोमीटर की दूरी है, तब तक सहारा समय पे नेशनल डिबेट चल रही थी, त्रिशूल की धार और गीता का सार। तो कई बार ऐसे कार्यक्रम हो जाते हैं जो, तो ये ये कार्यक्रम ये पूरी संजय के दिमाग की ही उपज थी और एक एक सफल कार्यक्रम रहा। तो देखिए ये जो है एक अपने अंदर विश्वास होना चाहिए।
ये किसी उस प्रकार की साधना से नहीं आता है। और मैं तो भाई नास्तिक ही हूँ, मैं तो वैसे भी कोई उस तरह की साधना वाधना नहीं कर सकता। तो आ, मुझे ये प्रेरणा Gandhi जी के व्यक्तित्व से मिली, आ, अन्य लोगों को कहीं और से भी मिल सकती है, Gandhi जी से भी मिल सकती है, गौतम Buddha से मिल सकती है। लेकिन अगर आपका उन मूल्यों में विश्वास हो और हम समझौता ना करें अपने मूल्यों से, तो मेरा मानना है कि रास्ता निकलेगा, रास्ता निकल सकता है और रास्ता निकलेगा, निश्चित रूप से निकलेगा। और इस देश के ज्यादातर जो लोग हैं, आज सुबह मुझे फैजल भाई बता रहे थे कि जब वो जेल में थे इधर एक महीना, तो जेल के अंदर तो लोग सब उनके मुरीद हो गए कि अरे आपने ये काम किया, ये तो बहुत बढ़िया काम है। बता रहे थे कि उनके पास कोई सामान नहीं था, लोग उनको आके कंबल उड़ाते थे, चाय पिलाते थे, तो जेल में उनका बहुत सम्मान हुआ। हम लोगों को तो लग रहा था कि जेल में कहीं उनके साथ कोई बदतमीजी वगैरह ना करे, वो पता नहीं इस जाड़े में कैसे रह रहे होंगे, लेकिन वो बता रहे थे कि जेल में बड़े आराम से रहे और सब लोगों ने, यहाँ तक कि जो जेल के कर्मचारी वगैरह थे उन्होंने भी उनका बहुत सम्मान किया। तो देखिए, आम लोग समझते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। ये जो राजनीति करने वाले लोग हैं, ये चाहे आपको जिस भी रंग में रंगना चाहे, लेकिन लोग तो समझते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। और अगर उनको सही मार्ग दिखेगा तो लोग सही मार्ग चुनेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है।
जितने भी समूह इसमें लगे हैं, क्या वो उस अहिंसा को कायम करने के लिए और क्या किया जाए? ये जो आपने कहा बात, उसी के साथ सहमत होते हुए मैं पूछ रही हूँ कि इसको आगे बढ़ाने का कोई है और कार्य जो नहीं हो रहा या होना चाहिए?
नहीं, हमें काम जी जी नहीं नहीं इसको तो हमें आगे बढ़ाना ही पड़ेगा और हमारे जो काम है हमको उसी में इसका इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे लॉकडाउन के समय में मैंने बताया कि हम लोगों ने रसोइयां चलाई, तो हमको कोई हिंदू मुस्लिम एकता का अलग से कार्यक्रम नहीं करना पड़ा, वो हमारे रसोई में ही लोग मिलके कर रहे थे। और एक और आपको घटना बताऊं, मुझे अचानक याद आ गई। दो हज़ार ग्यारह में फिरोज मीठी बोरवाला वगैरह ने एक, एक पहल ली थी गाजा की यात्रा की, मैं भी उसमें शामिल था। और हमारी मुलाकात दमास्कस में जो हमास संगठन के सबसे बड़े नेता हैं खालिद मिशाल, उनसे हुई थी। और वो वो Gandhi की बहुत तारीफ कर रहे थे अपनी बातों में। और हम साठ सत्तर लोग थे, तो उसमें कुछ भारतीय थे, कुछ ज्यादातर भारत के बाहर के लोग थे। तो उसमें से किसी ने पूछा खालिद मिशाल से कि आप तो खुद हिंसा का इस्तेमाल करते हैं इजराइल के खिलाफ, मतलब इजराइल आपके खिलाफ हिंसा का इस्तेमाल करता है ज्यादा, लेकिन आप भी बीच बीच में जब मौका मिलता है तो मिसाइल वगैरह छोड़ ही देते हैं, तो आप का Gandhi से क्या ताल्लुक हो सकता है, क्योंकि Gandhi तो सिर्फ अहिंसा की बात करते थे। तो खालिद मिशाल ने बहुत महत्वपूर्ण बात कही। उसने कहा कि देखिए, Gandhi की इज्जत हम इसलिए करते हैं कि Gandhi से हमको ये प्रेरणा मिलती है कि किसी कमजोर को अगर किसी ताकतवर के खिलाफ लड़ना हो तो कैसे लड़ा जाए, वो वो शक्ति हमको Gandhi से मिलती है। तो Gandhi का तो इस्तेमाल हमको अपने दैनिक जीवन में, हम जो भी काम कर रहे हैं उसमें हम कर सकते हैं और उन मूल्यों को आगे बढ़ा सकते हैं, चाहे वो दिन प्रतिदिन सरकारी कार्यालय में भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई हो, चाहे वो आप जो इस समय किसान आंदोलन चल रहा है उसमें आपको योगदान करने की बात हो, या जो भी आप कर रहे हैं, तो इसको और जितना ज्यादा इस तरह के काम को किया जाएगा, जो जो फैजल भाई ने मथुरा में करने की कोशिश की वो बहुत बड़ा काम है। तो उन्होंने निकल अपने घर से निकल के ये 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 कदम उठाया कि वो जाके परिक्रमा की और वो सब। तो जो जिन लोगों का भी इन मूल्यों पे विश्वास है उनको आगे निकलना पड़ेगा और लोगों के बीच में आना पड़ेगा। लोगों के बीच में गए बिना तो कोई काम हो नहीं सकता, ये तो बात तय है। तो लोगों के बीच में जाना बहुत जरूरी जरूरी है। और आप जब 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 आप जाएंगे और अगर आप उन मूल्यों को मानते होंगे तो वो मूल्य भी आपके साथ जाएंगे। आप जो भी करेंगे वो मूल्य उसमें दिखाई पड़ेंगे ही, और जब वो मूल्य दिखाई पड़ेंगे तो लोग उसको ग्रहण भी करेंगे। तो वो काम तो लगातार हम जैसे लोगों को करते रहना पड़ेगा जिनका इन मूल्यों में विश्वास।
बहुत बहुत शुक्रिया।